नमस्का फ्रेंड मैं हूँ चंदन पिटेल और देखे आज मैं बात करने जा रहा हूं नाइका के उपर यहां पर आप देख पा रहे हों के लगभग इसका 2388 रुपे का करेंड मार्केट प्राइज देखे यह 144 रुपे तेज है अगर हम यहां पर परसेंटेज के बात करें तो 6.54 परसेंट के इस स्टॉक में तेजी है लेकिन यह बहुत ही बुरी न्यूज आई है देखे बुरी न्यूज क्या है वह मैं आपको बताता हूं यहां प तारीक को आने वाला है और आज ही 14 तारीक है और दिखी कि यहां पर जो इसका अर्निंग रिज़ल्ट आया है वह 95 नेट प्रॉफिट में 95 परसेंट का फॉल्स दिखा है मतलब 95 परसेंट गिर गई है कमपनी ठीक है न यहां पर जो कॉर्टर टू का जो रिजल्ट आया है 95% का loss आया है और इसका जो revenue है यहां पे आप देखिए जो इसका revenue है वो बढ़ा है लेकिन revenue बढ़के क्या करेगा आप ध्यान से देखिए ये company कितना था पहले जो अभी इस quarter में मतलब जो quarter two में जो इसका रिजल्ट आया है 1.2 करोण का लेकिन जो पहले जो मतलब पिछले कॉर्टर में इन्हों ने जो बताया था ठीक है पिछले कॉर्टर मतलब लास्ट कॉर्टर में जो इन्हों ने बताया था नेट प्रॉफिट वो 27 करोण का नेट प्रॉफिट था कितने का 27 करोण का नेट प्रॉफिट था और्प्र शितमबर दोहजार 2021 यह जो डॉटन है 95 परसेंट ड्राउन है याप देखे कहां 27 करोण और कहां एक 1.2 करोण kalau कितना भारी ही गिरबट है बहुत ही जबर्दस लेकिन यह जो बोड़ ने है कि इनका जो रिवेण्यू है रिवेण्यू में बढ़ावत बड़त देखने को मिली है तो भाई मेरे को तो ऐसा नहीं मिला है ठिक नहीं और ये वो लेंग जो हमारी मार्केटिंग सपोर्ट है वो रिवेन्यू इनका लगबग 68 परसेंट येर टू इयर ग्रोथ हो रहा है भाई अगर ग्रोथ हो रहा है तो इतना जबर्दस घाटा क्यूं है 27 करोड पिछले कॉर्टर में इन्हों ने किया था और अभी इनके पास 1.2 करोण का profit है तो कुछ 95% का अगर आप गिरावट कर रहे हैं ठीक है तो मतलब सीधी सी बात है कि आप जो भी पूरे आदमी आप उसको ठक रहे हो क्योंकि आप सीधी सीधी बात है कि आप IPO लाने के लिए 27 करोण दिखा दिये कि हमारा पिछले quarter में 27 करोण ह और अभी आपने गिरा दिया पूरा मतलब रिजल्ट ही पूरा गिरा दिया बुला कि हमारा profit ही नहीं हुआ 95% का गिरावट हो गई तो आदमी जो पैसे लगाये थे वो तो चूतिय बन गए न ठीक है तो भई ऐसा है कि ये company अभी देखो इतनी अगर गिरावट आई 95% की त ठीक है ओके थेंक्यू फ्रेइन